पर कोई भी संदे नहीं है कि युवा एक देश की रीड की हड़ी होते हैं और मुख्यमंती अर्विन केज युवाल की लीडर्शिप वाली दिल्ली सरकार इस बात में पूरा यकीन रखती है क्योंकि इस बार ये सरकार राज़ानी दिल्ली के 20 लाख युवाओं को नौकरी देने का दावा कर रही है वो भी अगले 5 सालों में चलिए दिखेता हैं इसकी एक जलक मैंने पिछले 7 साल में सरकार की प्रात्मिक्ता के अधार पर आपके समक्ष जीरो टेक्स बज़ेट प्रस्तुत किया एजुकेशन बज़ेट प्रस्तुत किया हेल्थ बज़ेट प्रस्तुत किया इस सदन में मैंने एक बज़ेट ग्रीन बज़ेट प्रस्तुत किया पिछले साल देश भक्ती बज़ेट प्रस्तुत किया आज आपके 39 से में सदन में अगले वित्वर्ष के लिए रोजगार बगेख तुस्तुत करूँ रोजगार बाजार नामक जॉब पोर्टल की एक पारी के बाद दिल्ली की आम आदमी सरकार इस उनलाइन प्लाटफॉर्म का दूसरा फेज लॉंच करने जा रही है रोजगार बाजार टू पोर्टल को सारे 4,000 करोड रुपे की शुरुवाती लागत के साथ लॉंच किया जाएगा जिस से के दिल्ली के 20 लाग युवाओं को अगले 5 सालों में नौकरी दिलाई जा सके हम लोगों ने जो एक रोजगार पोर्टल चालू किया जोब पोर्टल चालू किया जिसमें एक तरफ तो फैक्टरियां थी जिनको आदमी नहीं मिल रहे थे फैक्टरियां खुल रही थी लेकिन आदमी नहीं मिल थे और दूसरे दरफ लोग थे जिनके पास नौकरी नहीं थी तो उन दोनों को मिलाने के लिए हमने एक जूब होटन शुरू किया और वो बहुत सक्सेस्फुल रहा दिल्ली सरकार के आंकडों के अनुसार रोजगार बाजार के पहले चरन में करीब 10 लाक युवाओं को भिन-भिन सेक्टरों में रोजगार दिया गया था 30 जून 2022 तक पिछले रोजगार बाजार में 19,402 यूनीक इंप्लॉयर्स ने भाग लिया था और करीब 15 लाक बेरोजगार युवाओं ने रिजिस्टर किया जो भी मेरा experience है उसके हिसाब से मुझे मतलब की काफी अच्छी salary भी मिली है रोजगार बाजार से केजरिवाल सरकार का एकलोता मकसद इंप्लॉयर और बेरोजगारों के बीच की दूरी को कम करना है रिजिस्ट्रेशन के माँ 24 घंटों के अंदर ही एक एम्प्लॉयर को उप्युक्त रोजगार आवेदकों से जोड़ दिया जाता है